हेलो दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके YouTube channel free education point में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, Bihar Police Constable का एग्ज़ाम 14 और 21 मार्च को संपन्न हुआ था, लेकिन अब तक लगभग में चार महीने हो गए, लेकिन इसका Result अनाउंस नहीं किया गया। और बात करें पिछली भर्ती का, तो पिछली भर्ती का जो Result है उसे एग्ज़ाम के तीन महीने बाद अनाउंस कर दिया गया था, लेकिन इस बार बहुत ही ज़्यादा डिले देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों, बहुत सारे अभ्यर्थियों के मन में यह सवाल है कि Bihar Police Constable का Result क्यों नहीं आ रहा है तथा उनके कितने नंबर है तो आगे फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम सारा कुछ इन्फॉर्मेशन कवर करेंगे, जैसे कि आपका कितना नंबर बनना है तो आपको आगे फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए बिना वो भी Result के इंतज़ार के, तथा Bihar Police Constable का Result कब तक आने का संभावना है। तो फ्रेंड्स, बने रहिए वीडियो के लास्ट तक, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करें Bihar Police Constable का Result क्यों नहीं आ रहा है, तो इसका सबसे पहले रीज़न, जो सबसे बड़ा रीज़न बताया जा रहा है वो कोविड नाइन्टीन, यानी कि कोविड नाइन्टीन की वजह से यहाँ पर Bihar Police Constable का जो चौरासी सौ पंद्रह पदों पर भर्तियाँ होनी है, इसके Result में डिले देखने को मिल रहा है। और दूसरा रीज़न जो है वह यह बताया जा रहा है कि ओसीडी कमलकांत, जिन पर कुछ आरोप हैं और जिसकी वजह से उनके पीछे सीआईडी जांच चल रहा है और जिसकी वजह से यहाँ पर डिले देखने को मिल रहा है, यह भी रीज़न बताया जा रहा है जो सीएसबीसी के ऑफिसर हैं। और बात करें तीसरा सबसे बड़ा रीज़न, तो तीसरा सबसे बड़ा रीज़न जो है वह है सीएसबीसी के अंदर सेटिंग, यानी कि बहुत सारे कैंडिडेट के द्वारा यह बताया जा रहा है कि सीएसबीसी के ऑफिस में Bihar Police Constable के लिए सेटिंग चल रही है, यानी कि सीटें बिक रही हैं और जब तक बिक नहीं जाती जब तक Bihar Police Constable का Result अनाउंस नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों, यह भी थोड़ा बहुत रीज़न हो सकता है, क्योंकि आपको पता ही होगा कि Bihar Police Constable की अभी जितनी भी वैकेंसियाँ हुई हैं इसमें थोड़ी बहुत तो सेटिंग चलती ही चलती हैं, तो इसलिए यहाँ पर जो है यह भी तीसरा बड़ा कारण बताया जा रहा है। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि आपका कितने नंबर बन रहे हैं तो आपको आगे फिजिकल की तैयारी शुरू कर देना चाहिए, वो भी बिना वेट किए हुए Bihar Police Constable के Result का। तो दोस्तों, अगर आपके 65 से अब बन रहे हैं और अगर आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या जनरल से भी हैं, तो यहाँ पर चांसेस है कि आपका हो ही जाए, क्योंकि आपको पता ही होगा Bihar Police Constable का जो एग्ज़ाम हुआ था यह बहुत ही ज़्यादा टफ एग्ज़ाम था, यानी कि इसका जो लेवल है इसे बीपीएससी लेवल का बताया जा रहा था, यानी कि बीपीएससी एग्ज़ाम के लेवल का बताया जा रहा है। तो आप सोच सकते हैं कि Bihar Police Constable, वो भी कांस्टेबल का एग्ज़ाम बीपीएससी लेवल का हो, तो यहाँ पर मेरिट जो है वह कम तो जाएगी ही जाएगी, लेकिन यहाँ पर धांधली की वजह से यहाँ पर जो Result है वह थोड़ा सा ज़्यादा जाने का संभावना है, लेकिन इतना भी ज़्यादा नहीं जा सकता।
जो जैसे कि यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट ये का मानना यह है, यानी कि बहुत सारे यूट्यूबर या बहुत सारे सोशल मीडिया पर यह खबर फैलाया जा रहा है कि 75 से अधिक मार्क यहाँ पर जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि आपका जो कट ऑफ है वह 75 से अबव जाएगा। यहाँ पर यानी कि अगर आपके 65 से प्लस बन है तो आपको यहाँ पर चांसेस है कि आपका Bihar Police Constable में हो ही जाए। तो फ्रेंड्स, इसलिए अगर आपके इतने नंबर बन है तो आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें। और दोस्तों, अब हम बात करें कि Bihar Police Constable का result कब तक आने का संभावना है। तो दोस्तों, Bihar Police Constable का result जो है वह लगभग में आप कह सकते हैं कि 5 से 10 अगस्त के बीच में इसका result आने का संभावना है। लेकिन आप यहाँ पर 100% श्योर नहीं कर सकते हैं कि आपका जो result है वह इतने ही डेट में आ सकता है, क्योंकि आपको पता ही है कि Bihar Police Constable का result है और इसमें यानी कि ज़्यादा आप यहाँ पर विश्वास के साथ नहीं कर सकते कि आपका जो result है, लेकिन यहाँ पर परफार्मा जो है वह तैयार हो चुका है और result जल्द ही आ जाएगा, ऐसा मानना है। तो फ्रेंड्स, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ। Thanks for watching, wish all the best, bye bye.